Cross cultural psychology में जो टॉपिक हम अब करेंगे वो है norms, customs and child care. क्या रस्म व रिवाज हैं, क्या हमारे इर्द गिर्द चीज़ों, कौन सी चीज़ें हैं जिनको स्टैंडर्ड या नॉर्म कहा जाता है जो सब करते हैं, जिनको चाइल्ड केयर से हम रिलेट करेंगे, और क्या चाइल्ड केयर में रिवायतें और रिवाज मुख्तलिफ़ कल्चर्स के फ़र्क हैं। मसलन ये चीज़ तो हर कल्चर में होगी कि बच्चा जब छोटा है तो उसको फैमिली ही ने संभालना है, हम उसको जंगल में नहीं छोड़ आएंगे या उसको स्ट्रेंजर्स के हवाले नहीं करेंगे उसका ख्याल रखने के लिए। अब बच्चे की जो डेवलपमेंट और सोशलाइजेशन है, उसका जो समाजी आ, उसके अंदर समझ बूझ पैदा हो रही है, जो जिस्मानी, ज़हनी और जज्बाती तौर पे बड़ा हो रहा है और चीज़ें सीख रहा है, किन लोगों के साथ उसका इंटरेक्शन है, ठीक है, वो कहाँ पे वो टाइम इकट्ठे गुजारते हैं, बच्चे कौन से रोल प्ले कर रहे हैं, डॉक्टर डॉक्टर खेल रहे हैं, घर घर खेल रहे हैं, पुलिसमैन खेल रहे हैं, आ, ये सारी गेम्स आपको बच्चे खेलते हुए नज़र आएंगे। इस रोल से भी उनकी डेवलपमेंट हो रही होती है। हम बच्चों को ख़ुद भी रोल दे देते हैं, तुम ये करो और तुम वो करो। कुछ रोल हम कहते हैं तुम्हारा है और कुछ रोल हम उन्हें अलाउ नहीं करते। क्रॉस कल्चरल डिफरेंसेस हैं इस चीज़ में कि किसी कल्चर में लड़कियों और लड़कों को क्या रोल दिए जा रहे हैं। क्या घर से बाहर कोई चीज़ लेने आप सिर्फ लड़के को भेजेंगे? हर कल्चर में ऐसा आपको लगेगा, लेकिन सिटीज़ में ये ज़्यादा कॉमन है। गांव में ऐसा नहीं है कि कोई औरत कहीं कोई चीज़ नहीं लेने जा सकती। अगर पानी लाना है या खेतों से कुछ लेकर आना है, गन्ना तोड़ के या पालक तोड़ के, वो लड़का लड़की नहीं बल्कि वो औरत ही करेगी। और इसी तरह और भी ऐसी चीज़ें हैं। तो इसका सिटीज़ और टाउन्स और स्मॉल विलेजेस जो हैं उसमें भी जेंडर रोल फ़र्क हो सकते हैं और कल्चर्स में भी ये वेरी करते हैं। फिर लड़कियां जो हैं they are more prone to stay close to home, वो चाइल्ड केयर एक्टिविटीज़ में ज़्यादा इन्वॉल्व होती हैं लड़कों की निस्बत, ठीक है। जबकि रफ एंड टम्बल प्ले यानी कुश्ती करना, एक दूसरे को गिराना, ये लड़के तमाम बच्चे खेलते हैं, लेकिन कुछ कल्चर में ऐसा करना लड़कियों को नामुनासिब समझा जाता है, जबकि लड़कों को ऐसा करना जो है वो कोई हरज नहीं होता। बहुत दफ़ा उनको माँ बाप कहते हैं। अब ये अहमद साहब को ये उनकी स्टडी है दो हज़ार दो की कि ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ में वो लड़कियों को इस तरह की रफ़ गेम से डिस्करेज किया जाता है। इसके अलावा जो कंपैरेटिव स्टडी हुई हैं उनमें काफ़ी नेशनल और कल्चरल डिफरेंसेस मिलते हैं, जैसे अंगूठा चूसना।
देना और गोद में लेके बच्चे को झूलते रहना, जैसे हम बहलाने के लिए उसको लेके हिलते रहते हैं, ये वाइट साउथ अफ्रीकन जो मदर्स हैं वो इसको मुनासिब नहीं समझती, वो इसको कहती हैं ये तो बड़ी गलत बात है। जैसे बहुत सी वेस्टर्न सोसाइटीज़ में बच्चे को जल्दी अपने कमरे से निकाल के उसके अपने कमरे में सुलाना, उसके अपने बेड में सुलाना मुनासिब समझा जाता है, ज़रूरी समझा जाता है बच्चे की डेवलपमेंट के लिए। उनके चाइल्ड स्पेशलिस्ट भी एडवाइस करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ आपको काफ़ी बड़ा हो के भी बच्चा जो है कभी माँ बाप के कमरे में या उनके बेड पे सोता नज़र आएगा। यूएस मदर्स जो है वो इस फेवर में होती हैं कि बच्चे जो हैं वो फिज़िकल ऑब्जेक्ट से खेलें, ठीक है। जापानीज़ जो माएँ हैं वो अपने बच्चों के साथ ज़्यादा खेलती हैं और अपने बच्चों को नौकरों पे छोड़ के बाहर बहुत कम आपको नज़र आएंगी। नेटिव अफ्रीकन जो मदर्स हैं उनके लिए नॉर्मल बात है कि वो बच्चे को उठा के झूल झूल के हिल हिल के उसको बहलाएं। तो ये आपने देखा कि चाइल्ड केयर में जो Norms हैं वो और जो रिवायतें हैं वो फ़र्क हैं। पेरेंट चाइल्ड की कम्युनिकेशन में भी कल्चरल नज़र आएंगे। जो फ्रेंच और इटालियन पेरेंट्स और बच्चे हैं वो ज़्यादा इंटरेक्ट करते हैं जर्मन माँ और बच्चे या बाप और बच्चे की निस्बत। कल्चरल ट्रेडिशंस जो हैं कलेक्टिविज़म की, वो ख़ास पेरेंटिंग स्टाइल से जुड़ी हुई हैं, अथॉरिटेरियन, जबकि जो वाइट नस्ल के पेरेंट्स हैं वो कम अथॉरिटेरियन पेरेंटिंग रिपोर्ट करते हैं मैक्सिकन्स की निस्बत। तो हमने बात की थी कि कल्चर्स कई तरह से एक जैसे होती हैं और कई तरह से उनमें कोई वैरायटी होती है, फ़र्क होता है, तो उनमें से कुछ फ़र्क चाइल्ड केयर प्रैक्टिसेस में है। जब किसी कल्चर में कोई रिवायत या नॉर्म बन जाता है तो वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन की तरफ मुंतकिल होता रहता है। बहुत से ट्रेडिशनल अफ्रीकन कल्चर्स में जो ओबीडियंस है, अतात है, फर्मा बरदारी है, वो बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। वो चाइल्ड के सर्वाइवल के लिए भी ज़रूरी है क्योंकि वो एक सख्त हालात में रहते हैं। अगर वो बात नहीं मानेगा तो जैसे हम एक कहानी सुनते थे कि हाथी के बच्चे को उन्होंने कहा हुआ था कि लाइन में चलना, वो लाइन से निकल के इधर उधर गया तो वो एक गड्ढे में गिर गया। ये कहानी इसीलिए सुनाई जाती है बच्चों को कि तुम्हारी अपनी हिफाजत के लिए तुम्हें अतात या फर्मा बरदारी या बड़ों की बात का ध्यान रखना है। माँ बाप की जो एक कन्फ्यूशियस ने कहा था, the parents age must be remembered for both joy and anxiety.